राची जिला के अमनबुरू मामला गंभीर है ना तो यहां कान छेदी था और ना ही यहां साधी विवा जिन बच्चों का कान छेदी करना था वो तो गाउँ आये ही नहीं तो किसकी कान छेदी की जाती शवाल गंभीर है और इधर पंजाब दिल्ली और मजदपर्देर से मेहमान पहुंच गए कान छेदी का निमंत्रन भी गाउं के किशी लोगों के पास में नहीं था और ना ही साधी विवा का कोई माहौल था करें ग्राद ग्राद तो आशंदा कि टव खुबा गला के जहें अकान छेदी रहे हैं खुबर है कोई खुबर तो हमरे तो अमरे के तो नीमीले कोट है हूं जो तो नीवल रहे हैं हम आले तो जो चाव माय बढ़े करतें कं छेदी कर ख़वर नहीं रहे नहीं रहेंक ओकर स्भाइव लगेला जो ये हक हैं खांब्ल। बेटा बेटी क्यों है रहे हैं वो लिए रहे हैं कि सम्भु कर दिधी से थी दिधियों कॉर्ण दुवित दि हम रहे बताना का बट्राइना केरली को अ्परअर पाट लिकिला उम्रे क्तृम जीला किल सुप्की काड़ इला आर आठ नंव जय कन भ।ा typically या मम अछेदी कोड़ियो मारा लीखी ला दृल कि अपर बेटावर गर पकांशे दिने रोहे कई तरीक रेगा है भूटान है हुआ है हले है तरीक मारी थांप देड्य नहीं तरुट परिड़तर शांवार जाना कर ला थिए, टर जैना तर रहो थ्रह थ्रह जला है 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 जाना कर देए कर लोह नों अगज़ायांक या तो सुन्यादी कि भई वह थार जोंग रहें दिया गुष्ट आ जूट रहें तरहे के नहीं रहें कोचीशतरीर नोटेश्त पहती रहें तो कर चुवा गिला तो रमभू कर आप नहीं को इरुद्धन तो विरकान चे दिकार को मुझे निया रहा जूट कदा को आप तो तो यह जूआ गिला रहा तरन भीत्रे से चुवा गिला गहर लेके बाराय काहे नहीं देता है पूरी साजिस की तरह श्रंबू मुंडा दिल्ली पंजाब और मजदपदर से पहुँचे चार लोगों को सरंदिया इसके बाद रात के अंदरे में अंगडा से दो नावालिक बच्चियों को लाकर घर में केत कर दिया इन बच्चियों को ना नहाने दिया जाता था और ना ही घर से निकलने की इजाज़त दी जाती थी अगर कान छेदी की बात है तो धोंग अपनाया गया अगर सादी की बात है तो भी धोंग अपनाया गया यहां तो सिर्प एक ही काम था किसी तरह से इन बच्चियों को इस गाउं से निकाल लिया जाए लेकिन इस लोगडाउन ने परदाफास कर दिया दिल्ली पंजाब मजद परदेश से आये इन लोगों ने पहले तो कान छेदी बताया इतना ही नहीं शम्मू मुंडा और उनके पिता चाओ मुंडा ने भी कान छेदी की बातें ही कही है लेकिन जब यह सभी लोग ठाना पहुँच गए तो यहां कान छेदी और साधी दोनों कार्जकरम की बात इन लोगों ने बताई शुनिये बुंडू इस्पेक्टर ने क्या कहा इन लोगों में सभी ने मीजूर करके अच्छे लाउते बात किया तो उसके जो दमाद के भाई है कालिया उससे साधी की बात चली और उसी साधी के दर्मया बात्चीत के दर्म्यान में वहां पे यह लोग सभी हो चार लोग एक सारी को आए थे एक चीज और है शुरुवात में जब उनसे बात्चीत किया गया था उसका नाम है चाव मुंडा जब इनको पूछा गया ये दो बच्चियां आपके घर किस काम के लिए आये हैं तो उन्हों ने कहा कान छेदी कार्जक्रम में पहुंचे हैं मैं पुछल लाओं मर बटा के मैं मुण के का कर रही हैं तो कोते नहीं कान मिंधन कर भी के कठी जूरी कर भूंचे लहीं हैं चाओ मुंडा ने बताया इन दो बच्चियों का साधी विभा का कोई जानकरी नहीं है अगर मेरा बेटा ऐसा बोल रहा है तो जूट बात है श्रम्भू मुंडा का पिता चाओ मुंडा का कहना है कान छेदी के लिए डेढ़ता है नहीं था अगर तो अपर कोई बेटा हैं दुटा दुटा है उपां शुरेस शू यहार एक शमभू सु 드ड़ोटा बीती रहें इक ता बेटी के अच्छे लाल साधी कोई रे और शुर अच्छे लाल रे अर एक ता बेटी तो नहीं पता है उटा नहीं पता है जोब गया है। तो इंने तब बिना डेटी पहुँच रहां तो मेहमान गेला चैरलोक अधा के शनकर के बोला अरे उट्राओं है जाने सभी बाते के नहीं जन ले तो वे मुश्किल है जब तर मेहमान ला पहुंचाते हैं अर तर बेटी नहीं पहुंचाते हैं तो अब उमने पहुंच जा है तो अब जेकर कान पे दवा उन नहीं पहुंचे कर कार कम बेटा बात कर लोग कानचे दिने यह कान चेदी को पथा अरुप इक व्यकों पाता ने कि महारे बार ऊए इस्पेक्टर रमेश घुमार का कहना है तो बात समय अको कान छेदी था तो बात चांब ने है कि हम लोग कान चेदी में आो आपको बतते चलें कि ना तो इहां कान्छेदी का प्रोग्राम था और ना ही एहां साधी का प्रोग्राम था इहां तो सिर्प एही था इन दो नावालीग बच्चियों को किस तरह से गाउ से निकाल लिया जाए यहां हर बात बनावटी और जूटी निकल रही है इसी करण नीश्टोप इंडिया की ब्रताल में मानत असकर का संदे आ रहा है परकाल में और रहा है है कि रहाए है कि μεकाने कोहत दजी है। कि हम धैने जाब हम के बाद स्टिक रहा है कि कि मामा गादर खले सकुमे कर बाहले कोई गाम लाका हिनी निपर बाहले को अ